दोस्तों अमेरिका से बैक टू बैक अपडेट आने वाली है और रशिया चाइना की तरफ से भी अपडेट आने वाली है, तो मिस मत करिएगा क्योंकि कुछ वीडियो तो आपको देखने को मिलेंगे लेकिन रात के अपडेट आपको नहीं मिल पाएगी। तो रात में देखिएगा अपडेट करूंगा बारह एक बजे के आसपास कि अमेरिका से अपडेट क्या आया है और मार्केट पे उसका क्या इंपैक्ट है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन करिएगा हमारे TELEGRAM CHANNEL को। अब बात करते हैं अडानी स्टॉक से रिलेटेड कि अडानी स्टॉक्स में देखिएगा अभी भी पेन बना हुआ है और अड, अगर अडानी के स्टॉक में देखिएगा पाँच पाँच परसेंट का लोअर सर्किट देखने को मिलता है अकॉर्डिंग टू दिस अपडेट, तो आपको पता है पीएसयू बैंक और बैंक निफ्टी पे इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि म्यूचुअल फंड ने अपना माल बेचना शुरू कर दिया। म्यूचुअल फंड बहुत ही कॉशियस हो गए हैं क्योंकि यहां पे पार्लियामेंट के बाहर राज्यसभा में लोकसभा में केवल अडानी के नाम के देखिएगा वो चल रहे हैं, कैंपेन चल रहे हैं। तो इन सब चीजों को देखते हुए ये देखा जा रहा है कि अभी भी देखिएगा म्यूचुअल फंड और बिग इन्वेस्टर अभी भी कॉशियस हैं। वो पैसा तो बना रहे हैं लेकिन पैसा बना के उसमें प्रॉफिट भी बुक कर रहे हैं। तो अगर आप देखेंगे अंबुजा सीमेंट्स और other Adani shares rally in March, March में आपने एक अच्छी रैली देखी है। इवन अगर आप अडानी इंटरप्राइजेस की बात करेंगे तो बत्तीस परसेंट तक का क्लाइंब देखा है। लेकिन यहां पे म्यूचुअल फंड ने देखिएगा अपनी हिस्सेदारी को कम कर लिया है। तो आपको मैं दिखाना चाहता हूं कि किन पर्टिकुलर स्टॉक से उन्होंने देखिएगा अपनी हिस्सेदारी को कम किया है। तो जो म्यूचुअल फंड है, जो, अ, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हैं, तो उन्होंने देखिएगा अपना, अ, जो स्टेक है वो कट किया है चार अडानी के स्टॉक में। नाम है Adani enterprises, Adani total gas, Adani port, Ambuja cement. But the four stock delivered up to thirty three percent return in a March so far. अभी तक देखेंगे तो तैंतीस परसेंट तक के रिटर्न बना के दिए हैं। और आपको पता है कि जब बड़े प्लेयर्स कम हो रहे होते हैं तो आपको कॉशियस रहना चाहिए। तो अगर आप यहां पे देखेंगे तो एक परसेंट देखिएगा इनकी फरवरी में होल्डिंग थी, लेकिन अब ये घटकर zero point eight eight percent हो गई है। तो आप समझ सकते हैं कि बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे अडानी पोर्ट देखिएगा twelve point one percent stake in a March so far. Ambuja cement has risen seven percent during the same period. Mutual fund had reduced holding in Adani port to three point four six percent in a February from four point four, four point eight percent in a January. तो आप समझ सकते हैं काफी क्वांटिटी में शेयर्स क्या करेंगे, सेल ऑफ किए गए। आप देख सकते हैं यहां पे इतना स्टेक था और ये स्टेक छह परसेंट रह गया है। तो म्यूचुअल फंड ने देखिएगा पहले तो हिस्सेदारी कम की है। इसके पीछे की वजह क्या हो सकती है?
ये भी मैं बताऊंगा, क्योंकि बिजनेस मॉडल को लेकर भी मैं बहुत ही ज़्यादा देखिएगा कॉशियस रहता हूं। तो अडानी टोटल गैस में देखिएगा जो हिस्सेदारी थी वहां पे अगर आप देखेंगे 0.14% की थी, तो अब कितनी हो गई है, 0.13% हो गई है। क्वांटिटी ऑफ शेयर्स बहुत ज़्यादा है, तकरीबन 1 लाख के आसपास। आपको ऐसे बहुत आसान लग रहा होगा, लेकिन ये काफ़ी बड़ी बात है कि म्यूचुअल फंड अगर अपना प्रॉफिट बुक कर रहे हैं ऊपर के लेवल पे, तो इसका मतलब है आपको भी स्टॉक पे कॉशियस रहना है। There have been report that the Adani Group is engaged in extra exploratory talks with the potential overseas investor such as global insurance firm or private place longer tenure bond up to 30 year maturity. तो आप देख सकते हैं कि अभी फंड्स चाहिए, चूंकि आपको बताया गया है ये प्लान कर रहे हैं 2026 तक का कि अपने जितने भी लोन्स हैं, इंस्टॉलमेंट्स हैं, वो 2026 तक के उन्हें प्रीपेड कर दिया जाए और स्ट्रेंथ बना ली जाए, इससे इनको टाइम मिल जाएगा। और जब टाइम मिल जाएगा तो आपको पता है कि ये चीज़ें जो दिक्कतें आ रही हैं स्टॉक में वो भी सही हो जाएंगी। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए अगर आप देखेंगे तो एक और बड़ा अपडेट आ गया कि 34,900 करोड़ का जो एक प्रोजेक्ट था, जो कि एक बहुत एसेंशियल प्रोजेक्ट था, जिसको कभी भी नहीं चाहेंगे अडानी जी बंद करना, लेकिन ड्यू टू the uncertainty, चूंकि आपने आपको पता है कि हिडनबर्ग की जो रिपोर्ट थी ये एक्सपेक्टेड नहीं थी, ये आउट ऑफ सिलेबस आई है, और अडानी जी पे लोन पहले से ज्यादा था 2 लाख करोड़ का। तो ऐसी सिचुएशन में जब अचानक से फॉल हुआ तो जिस बेसिस पे ये लोन उठाते थे, लाइक लाइक कि किसी भी कंपनी को उठा लेते, एक्वायर कर लेते थे, उसके स्टेक को क्या कर देते थे, प्लेज में रख देते थे, उससे फिर लोन उठा लेते थे, उससे नया प्रोजेक्ट करते थे। लेकिन अब क्योंकि देखिएगा शेयर्स के भाव आधे हो गए हैं, तो ऐसे में मार्जिन कॉल आना शुरू हो जाते हैं। तो वो चीज़ भी कॉशियस रखनी है कि स्टॉक का भाव भी ऊपर रहे और अब ये कोई नया शेयर प्लेज में नहीं रख सकते, क्योंकि जैसे ही रखेंगे वैसे ही निगेटिव र्यूमर आ जाएगा मार्केट में और स्टॉक गिरने लगेंगे। तो ऐसे में इन्होंने देखिएगा पहली बार देखिएगा 34,900 करोड़ के प्रोजेक्ट को रोकने पर शेयर को लगा झटका। ग्रुप का सिर्फ एक स्टॉक ग्रीन जोन में आपके आपका किसमें है निवेश। तो अगर आप देख सकते हैं कि ये पहली बार इन्होंने कहा है, क्योंकि आपको पता है ना प्रोजेक्ट तो चल ही रहे थे, एक्सपेंशन तेजी से कर रहे थे, जितनी तेजी से एक्सपेंशन कर रहे थे उतनी तेजी से वैल्यूएशन मिल रहे थे, लेकिन ये जो अपडेट आई वो आउट ऑफ सिलेबस थी। तो अब ऐसे में अगर आप अपने लोन को देखोगे सेट ऑफ करने जाओगे तो आपको कई सारे प्रोजेक्ट रोकने पड़ेंगे। तो वही सेम चीज देखने को मिल रही है ग्रुप की, इसमें से सिर्फ एक कंपनी आज ग्रीन जोन में है, बाकी कंपनियों के शेयर टूट रहे हैं। तो अगर आप देखेंगे तो ये पर्टिकुलर अपडेट अभी के लिए अच्छी बात नहीं है, क्योंकि गुजरात में ये जो मुंद्रा में 34,900 करोड़ के पेट्रोकेमिकल प्रोजेक्ट का जो मैंने जिक्र कई बार किया है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इनका ये जो है प्रोजेक्ट था। इस शेयर में बिकवाली का दबाव देखने को मिलेगा। क्यों नहीं देखने को मिलेगा? क्योंकि आपको पता है कि ये चीज़ बिजनेस से रिलेट करती है। आप इन्वेस्टमेंट देखिएगा, मैंने आपको हमेशा बताया कि इन्वेस्टमेंट देखिएगा अडानी के स्टॉक्स में सबसे अच्छी बात क्या है कि इनकी सारी कंपनी प्रॉफिटेबल है, सारी की सारी कंपनी प्रॉफिटेबल हैं। तो stock market के वैल्यूएशन तो इधर उधर होते रहते हैं, जैसे जैसे न्यूज़ पुरानी होगी वैसे वैसे स्टॉक बढ़ जाएंगे। ये, ये कंफर्मेशन की बात है, आगे चल के स्टॉक तो बढ़नी ही है क्योंकि ये संभाल ले जाएंगे अपने आप को। लेकिन ऐसे में जब जब ऐसी अपडेट आएंगी, जब जब निगेटिव न्यूज आएंगी, तब तक पैनिक बनेगा। पैनिक किसमें बनेगा? स्टॉक में। अडानी ग्रीन हो, अडानी टोटल गैस हो, पावर हो, ट्रांसमिशन हो, अडानी विलमार हो, सब में पैनिक बनेगा। और जब इनमें पैनिक बनता है तो पूरे के पूरे बैंकिंग सेक्टर में पीएसयू बैंकिंग, जिन्होंने सबसे ज्यादा एक्सपोजर दिया है अडानी को, उनमें पैनिक देखने को मिलेगा। तो वो पैनिक आपको बैंक निफ्टी में देखने को मिलेगा। तो आने वाले दो तीन दिन यानी एक्सपायरी और फ्राइडे तक आप कॉशियस रहिएगा, क्योंकि अडानी के स्टॉक अगर देखिएगा तीन तीन परसेंट भी गिर रहे हैं तो समझ लीजिएगा बैंक निफ्टी में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी। तो be ready for it. Video अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.